मित्रो आज एक कारेकरम जम्मू कस्मीर में रखा है तब मैं निश्चीत रूप से जम्मू कस्मीर की स्थिती का भी बाद करना चाहूँगा। 2014 में नरेंद्र भाई देश के प्रधान मंट्री बनने के बाद जम्मु कस्मीर की इस्तिती में इतने कम अंतराल के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तना है। सबसे पहली बात जम्मु कस्मीर में लोगतंत्र को गाउं तक पहुचाने की सुरुवात हुए है। आज नरेंद्र मोधी सरकार को बहुत बड़ी सफलता मिली है। मित्रो इसके साथ ही दारा 370 हटाने के कारण दलीतों, पिछडे वर्ग, महिलाओ और पहाडी लोगों को एक प्रकार से जो विकास की प्रक्रिया से कही न कही कटे हुए थे नए कानूनों के तहट इन सब को समाहित करते हुए सर्वस परसिया, सर्वस अमावेशक विकास की सुरुवात जम्मु कस्मीर में हुई है। और मैं मानता हूँ कि जम्मु कस्मीर के अंदर सबसे बड़ा काम हुआ है, जो ससस्त्रबलों की सबसे बड़ी सफलता है, कि यहाँ पर आतांक वाद पर एक नीनायक, नीनायक कंट्रोल लेने में ससस्त्रबलों को सफलता मिली है। अउद्योगी क्विकास भी देश की आजादी से लेकर अब तक जितना इन्वेस्टमेंट जम्मु कस्मीर में आया है, हमारे लजी साब यहाँ बेठे हैं, मैं उनको बहुत-बहुत मनोजी को बदाई देना चाहता हूँ कि 33,000 करोड से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट जम् पर उतारने में जम्मु कस्मीर प्रसासन को सफलता मिली है। स्याच्यूरेशन जम्मु कस्मीर लाया है, इसके लिए जम्मु कस्मीर प्रसासन बहुत-बहुत बधाई का हकदार बनता है। सडक निर्मान में सारे रेकोर्ड तोड़ते हुए ये पांच साल के अंदर सडक निर्मान आजादी के बाद सबसे तेज रप्तार के साथ हुआ है। दो एम्स बने हैं, 21 जलविद्धूत योदनाओं को सुरू कर दिया गया है और इसके साथ-साथ हर क्षेत्र के अंदर पारदर सिता को लाने में जम्मु कस्मीर सरकार को बड़ी सफलता मिली है। अजादी के बाद पहली बार ब्रस्टाचार के विरोध में एक बहुत बड़ा अभियान दोनों प्रकार से किया गया। झाल प्रकार के विरोध में एक रहा है।